हेलो फ्रेंड्स, welcome back. तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ hair growth का ऐसा ऑयल जिसमें जो भी hair growth के इंग्रेडिएंट्स होते हैं, ज़रूरी जो भी होते हैं, वो सब मैं इस ऑयल में ऐड कर रही हूँ। और मैंने दो तीन दिनों तक खुद अपने बालों पे इसको एक्सपीरियंस किया, उसके बाद ही आपके साथ मैं इसे शेयर कर रही हूँ क्योंकि मुझे बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिले हैं।
तो चलिए देख लेते हैं कौन कौन से इंग्रेडिएंट यूज़ किए हैं हमने इस ऑयल को बनाने के लिए। सबसे पहले मैं ले रही हूँ ये गावा लीव्स, और गावा लीव्स हमारी hair growth के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये काम करती हैं एज ए एंटी माइक्रोबियल और ट्रीट करती हैं इसकी स्कैल्प इन्फेक्शन को। और इसके बाद मैं ले रही हूँ ये करी लीव्स। तो आप में से कुछ पूछते हो कि करी लीव्स कैसे होते हैं, तो ये मैं इसीलिए पौधा ही यहाँ से दिखाया है आपको। तो कुछ इस तरह के हैं ये करी लीव्स, और इनका तो आपको पता ही है कि hair growth के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। तो बस यही दो इंग्रेडिएंट बाहर से लेके आई हूँ और बाकी किचन में मिल जाते हैं। तो सबसे पहले तो ये जो करी लीव्स हम लेके आए हैं, इनके ये मैंने पत्ते अलग कर लिए हैं और साथ में जो गावा लीव्स हम लेके आए थे उनका भी ये पत्ते हमने इसमें एडअप कर लेने हैं। अब दोनों चीज़ों को हम एक मिक्सर जार में डाल देंगे और अच्छे से थोड़ा सा पानी डाल के इनका एक स्मूथ पेस्ट हम बना लेंगे। बहुत ज़्यादा पानी का यूज़ हमने नहीं करना है क्योंकि हमने इसको सिर्फ पीसना ही है। तो कुछ इस तरह से फिर ये ग्राइंड करने के बाद हमने पीस के रख लिए हैं। और इसके बाद फिर मैं ले रही हूँ ये अनियन, दो रेड कलर के अनियन मैंने यहाँ पे लिए हैं। आप चाहें तो वाइट भी यूज़ कर सकते हो, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और इसके बाद ये मेथी के दाने मैंने यहाँ पे लिए हैं और साथ में है ये सरसों के दाने। आप अच्छी तरह से देख लीजिए, मेथी दाना और सरसों का दाना ये हमने लिया है। और साथ में ये कलौंजी भी ली है थोड़ी सी, कलौंजी को अनियन सीड्स भी बोलते हैं, तो ज़्यादा नहीं, थोड़ी सी ही मैंने ली है। और इन तीनों चीज़ों को मैंने ओवरनाइट सोक करने के लिए डाला हुआ था पहले से ही, तो इनको भी क्योंकि ओवरनाइट सोक करने से ये अच्छे तरह से फिर पिस जाएंगी। और ये अदरक भी मैंने लिया है क्योंकि ये भी hair growth में बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। मेरे पास फ्रेश नहीं था तो सूखा ही था, उसको भी मैंने इसमें ही डाल दिया था इस तरह से भीगने के लिए। अब इन सारी चीज़ों को हमने मिक्सर जार में ले लेना है और एक स्मूथ पेस्ट इसका बना लेना है। बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है, बस थोड़ा सा ही, ताकि ये पिस जाएं, बस इतना ही हमें यूज़ करना होता है। और उसके बाद फिर अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरह से मिक्स करना ज़रूरी होता है। आप चाहें तो आप फिर से ग्राइंडर की भी हेल्प ले सकते हो। सारा का सारा जो भी आपने ये पीसा हुआ है सारा मटेरियल आप डाल दीजिए ग्राइंडर में, फिर से घुमा लीजिए तो ये तब भी मिक्स हो जाएगा। अदरवाइज़ आप सिंपली हाथ से भी मिक्स कर लोगे तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
और अब इसके बाद हमें लेना है ऑयल। आप कोकोनट ऑयल, ऑलिव ऑयल या फिर सिंपली सरसों का ऑयल, किसी भी ऑयल में आप इसे बना सकते हो, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। फिर आप बाद में पूछते हो तो मैं पहले ही बता दूँ कि आप अपनी मर्ज़ी से जो भी ऑयल लेना चाहें वो ले सकते हो। मैंने यहाँ पे यूज़ किया है कोकोनट ऑयल और सरसों का ऑयल। ये जो मेरी बॉटल खाली थी ऑलिव ऑयल की, इसमें मैं इसलिए डाल रही हूँ ताकि मुझे मेज़रमेंट का पता चल सके। और अब इस तरह का बर्तन लेना है आपको जिसका कि तला थोड़ा मोटा हो और आपको गैस बिल्कुल धीमी रखनी है। जितना आप धीमी कर सकते हो उतना धीमी आपको गैस यहाँ पे रखना है, क्योंकि जो भी हमने हम इंग्रेडिएंट लिए हैं वो सब पिसे हुए हैं और अगर आप हाई फ्लेम पे या मीडियम फ्लेम पे रखते हो तो वो सारे जल जाएँगे और उनका उतना ज़्यादा बेनिफिट आपको नहीं मिलेगा। तो मैंने यहाँ पे कोकोनट ऑयल और सरसों का ऑयल लिया है। इस दोनों ऑयल मैंने यहाँ पे ऐड कर लिए हैं। आपके पास जो भी ऑयल हो आप उसमें बना सकते हो, लेकिन अगर आप मिक्स करके दो तीन ऑयल लेते हो तो उसका ज़्यादा बेनिफिट है। और अब इसमें हमने ये जो हमने पेस्ट बनाया है ये ऐड कर लेना है। और याद रखिएगा गैस आपने बहुत धीमी रखनी है और बर्तन भी जितना हो सके आपने हैवी तले वाला ही लेना है। तो अब इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से हम इस तरह से मिक्स कर लेंगे ऑयल में। और ऑयल का मेज़रमेंट बताऊं तो हमारा जो ये पेस्ट था ये थोड़ा सा ज़्यादा बन गया है। इस इतने पेस्ट में आप लगभग 500 ग्राम तक ऑयल यूज़ कर सकते हो, उतना तेल आप इसमें इजीली बना सकते हो। पर मैंने यहाँ पे बहुत ज़्यादा ऑयल नहीं लिया है मैंने, क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा दिनों तक स्टोर करके नहीं रखना है। और आप भी जब इस तरह से पका करके कोई चीज़ बनाते हो तो उसको बहुत ज़्यादा दिनों तक स्टोर करके नहीं रखना चाहिए। आप लगभग एक मंथ या दो मंथ के लिए बस इतना ही बनाइए, बहुत ज़्यादा मत रखिएगा। फिर बाद में हो सकता है वो ख़राब हो जाए, क्योंकि मैं ज़्यादा दिनों तक यूज़ नहीं किया। मैं इस तरह से पकाकर जब भी यूज़ करती हूँ तो मैं एक मंथ से ज़्यादा उस ऑयल को यूज़ नहीं करती हूँ। तो यहाँ पर भी मैंने इसीलिए उतना ही ऑयल लिया है जितना मुझे चाहिए। और आप अगर ज़्यादा हैवी ऑयलिंग करते हो तो आप इसमें इजीली 500 ml तक ऑयल ले सकते हो, क्योंकि ये जो हमने मिक्स बनाया है ये काफ़ी है कि इसमें आप 500 ml तक ऑयल बना सकते हो। तो आप अपने अकॉर्डिंग जितना भी आपको चाहिए उतना बना सकते हो। और मेरा ये ऑयल लगभग 250 ml तक है। तो बस अब इस बीच-बीच में हम इसको इस तरह से हिलाते हुए चलेंगे ताकि कोई भी हमारा जो इंग्रेडिएंट है नीचे ना लग जाए। और हमें तब तक इसको पकाते चलना है जब तक ये अब थोड़े से काले जैसे कलर का ना होने लगे। बहुत ज़्यादा काला जलाना नहीं है। तो ये देखिए कुछ इस तरह से अब ये थोड़ा-थोड़ा ब्लैक कलर में टर्न होने लगा है। तो बहुत ज़्यादा भी हमें इसे काला एकदम नहीं कर होने देना है, बस इतना ये अब काफ़ी है। और अब हम इसे हटा लेंगे गैस के ऊपर से और इसके बाद हम इसे ढक के रख लेंगे। हम इसे ढक के आप चाहें तो ओवरनाइट भी रख सकते हो या फिर आप इसे सात से आठ घंटे तक इस तरह से ढक के रखें और फिर उसके बाद कोई भी कॉटन का कपड़ा लेकर के आप ऑयल को इस तरह से छान के अलग कर सकते हो। तो इस तरीके से आपको ऑयल अलग कर लेना है और वेस्ट आपका अलग हो जाएगा। लेकिन सबसे इम्पॉर्टेंट है कि आपको इस ऑयल को मसाज कैसे करना है, तो वो चीज़ देखना बिल्कुल मत भूलिए, क्योंकि ऑयल तो हम यूज़ कर लेते हैं लेकिन उसके फिर बेनिफिट तब हमें नहीं मिलते हैं क्योंकि हम उसे प्रॉपरली मसाज नहीं करते हैं अपने बालों में। तो पहले हम इसको अब अच्छी तरह से निकाल लेंगे। ये हमने सात आठ घंटे तक इसलिए इसी तरह से ढक के रखा ताकि इसके जो सारे के सारे और भी कोई कुछ गुण रह जाएं तो वो अच्छी तरह से ऑयल के अंदर आ जाएं। तो अब ये बिल्कुल परफेक्ट हो चुका है। इतना टाइम आपको इसको रखना ही चाहिए। फिर उसके बाद आप इसको निकाल करके ये देखिए अब ये वेस्ट हमारा अलग हो गया है और ऑयल हमने अलग कर लिया है। और ऑयल का कलर भी मैं आपको एक बार दिखा दूं कि कुछ इस तरह से हमारे ऑयल का कलर ये टर्न हो गया है, थोड़ा ग्रीन जैसा कलर इसका आपको देखने को मिलेगा। तो अब आप इसे स्टोर करने के लिए चाहे तो ग्लास का भी यूज़ कर सकते हो या फिर आप प्लास्टिक बॉटल में भी इसको स्टोर करके रख सकते हो, उसमें भी कोई ख़राब होने वाली कोई बात नहीं है। तो मैंने यहाँ पे इसे प्लास्टिक बॉटल में ही स्टोर किया है। तो ये देख सकते हो आप, इस तरह से मैंने इसको प्लास्टिक बॉटल में ही स्टोर किया है। और अब बात आती है कि मसाज कैसे करना है। तो मसाज करने के लिए देखिए आपको पहले बालों को इस तरह से उल्टा करके कंघी कीजिए अच्छी तरह से। और फिर ये जो मैंने ऑयल बनाया है तो यही मैंने लिया है। देखिए बहुत ज़्यादा ऑयल लेने की ज़रूरत नहीं होती है, ज़रूरत होती है बालों को अच्छी तरह से मसाज देने की। आप सोचें कि आप बहुत सारा ऑयल यूज़ कर लोगे तो आपको बेनिफिट मिलेंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। आप बेशक जो ऑयल है आप, आपका वो कम लीजिए, लेकिन उसको अच्छी तरह से अगर आप स्कैल्प पे मसाज नहीं करते हो तो उसके बेनिफिट नहीं मिलेंगे। तो इस तरह से पहले आप अच्छी तरह से अप्लाई कर लीजिए बालों में ये तेल, और उसके बाद फिर सर्कुलर मोशन में इस तरह से आपको मसाज करते जाना है। लगभग चार से पाँच मिनट तक आपको इसी तरह से मसाज करना है और बालों को नीचे की तरफ को इस तरह से करते जाइए जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हो। तो इस तरह से क्या होगा कि आपके स्कैल्प में ब्लड सर्कुलेशन अच्छे से होगा और बहुत हेल्प मिलेगी, फिर आपको बेस्ट रिजल्ट आपको ऑयल के भी देखने को मिलेंगे।
तो यही कुछ एक बातें होती हैं जो कि हम उन, जिन पे ध्यान नहीं देते और फिर कहते हैं कि ये चीज़ें रेमेडीज़ वर्क नहीं कर रही हैं। वर्क तभी करेंगी जब हम उन्हें प्रॉपर तरीके से यूज़ करेंगे। और बहुत सारा ऑयल अगर आपने तोप लिया, उसको अच्छी तरह से नहीं मसाज किया तो भी फिर उसका कोई फ़ायदा नहीं है। ऐसा तो वो ऐसे ही जम जाएगा और जो आपके पोर्स होंगे वो भी ब्लॉक हो जाएंगे। तो मसाज करना बहुत ज़रूरी होता है। और अगर आपसे पॉसिबल है तो आप इस तरह से मसाज करने के बाद देखिए, अब हमने पहले बालों को नीचे की तरफ को करके मसाज किया, फिर अपर साइड से हमें इस तरह से मसाज करना है और सर्कुलर मोशन में ही करना है। आप बालों की लेंथ में भी यूज़ कर सकते हो क्योंकि वहाँ पर भी ज़रूरी होता है और बहुत रूखी रह जाती हैं और टूटते हैं फिर बाल जब भी आप वॉश करोगे, तो इसलिए लेंथ में भी ज़रूर अप्लाई करना है।
तो इस तरीके से आपको चार से पाँच मिनट तक मसाज करनी है। बहुत ही अच्छा आपको रिजल्ट इसका मिलेगा। hair growth आपका डेफिनेटली होगा, मैं गारंटी के साथ बोल रही हूँ क्योंकि मैंने खुद पे एक्सपीरियंस करने के बाद ही आपके साथ इस चीज़ को शेयर कर रही हूँ। मुझे बहुत अच्छा बेनिफिट मिला। ऐसे बाल बरसात में मैंने पहले ही बताया था कि झड़ने लग जाते हैं, यहाँ पर भी मेरे बाल झड़ रहे थे तो काफ़ी अच्छा। और एक जो मैंने mehndi pack बनाया था करी लीव्स के साथ, वो भी बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। तो दोनों चीज़ें आप अगर ट्राई करते हो तो बहुत बेस्ट है आपके लिए। जब आप इस तरह से mehndi pack लगाते हो उसके बाद हैवी ऑयलिंग अपने बालों की ज़रूर करनी चाहिए। तो अगर आप उस टाइम पे भी यही वाला ऑयल यूज़ करते हो तो और भी ज़्यादा फ़ायदे आपको फिर मिलेंगे। अगर आपको यकीन नहीं हो रहा है मेरी बातों पे तो आप पहले ट्राई कीजिए इस ऑयल को। आप थोड़ा सा बेशक बनाइए, फिर उसको ट्राई कीजिए, हफ्ते तक ट्राई कीजिए, डेली मसाज कीजिए। अगर आप पॉसिबल होता है तो आप हेयर वॉश कीजिए, अगर नहीं होता है ओवरनाइट आप रखोगे बहुत फ़ायदा मिलेगा। और जब भी आपको फिर वॉश करना है तब आप वॉश कर लीजिए। अगर आपको फिर एक हफ्ता तक लगातार यूज़ करने के बाद भी फ़ायदे नहीं मिलते हैं ना, आप कमेंट बॉक्स में आकर के ज़रूर बोलिएगा। और बार बार आपको अलग अलग चीज़ें ट्राई करते रहना चाहिए, तभी आपको, अब आपको पता तो नहीं होता है ना कि कौन सी चीज़ हमारे बालों के ऊपर अच्छा वर्क कर जाएगी। तो इसलिए डिफरेंट टाइप की चीज़ों को ट्राई करना ज़रूरी भी होता है। मैं तो ऐसा ही करती हूँ, डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें ट्राई करती रहती हूँ और जो चीज़ें फिर फ़ायदा कर जाती हैं उन्हें शेयर करती हूँ आपके साथ। तो जिसको वीडियो अच्छा लगे वो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, साथ ही सब्सक्राइब का बटन जरूर दबा लेना, तभी आपको नेक्स्ट आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलेंगे अगर आपने बेल आइकन को प्रेस किया होगा तो। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।